नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IBPS की तरफ से आई हुई वैकेंसी के बारे में। या दोस्तों, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और अप्लाई भी आप लोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत सारी ऐसी गलतियाँ हैं जो आपसे हो जाती हैं। Friends, institute of banking personnel selection से रिलेटेड ये नोटिफिकेशन आया हुआ है और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो चुकी है। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया, तो वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पर आ जाते हैं। अब फ्रेंड्स, जैसे आप यहाँ पर आते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर काफ़ी सारे इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देते हैं और आप लोग नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन को मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है और अब चलते हैं यहाँ पर, हम बताते हैं आपको कि इसमें क्या-क्या डिटेल है, एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है, कौन-कौन से लोग अप्लाई करेंगे, जैसे इन सब बातों पर हम यहाँ पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं, चैनल को फर्स्ट टाइम यहाँ पर विजिट किए हैं, तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कर दीजिएगा और जानकारी पसंद आए तो अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रखा हुआ था और अब मैं इसे ओपन कर चुका हूँ। तो यहाँ पर जो recruitment of officer scale first second third and officer scale multipurpose in regional rural bank, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इंडेक्स भी दिया गया है और आप लोग डायरेक्टली जाके यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सी डिटेल क्या क्या होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम बात कर लेते हैं इन सब बातों की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एलिजिबिलिटी यहाँ पर और अप्लाई कब से कब तक करेंगे, तो ये सारी डिटेल। तो यहाँ पर जो सेंटर है, ठीक है, अलग अलग टाइप्स के पार्टिसिपेटिंग आरआरबीज, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं या फिर नोटिफिकेशन को भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो एलिजिबिलिटी में आप देख सकते हैं respective candidate should ensure that they fulfil the specified eligibility criteria before applying for the CRP। मतलब अप्लाई करने से पहले आप लोग ध्यानपूर्वक इस नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिए कि एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि a candidate must be a citizen of India, Nepal, Bhutan, यानी कि यहाँ की एलिजिबिलिटी अगर आप यहाँ के रहने वाले हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ तिब्बत रिफ्यूजी जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं और भी बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जहाँ के लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, आप लोग रीड कर सकते हैं। अब बात करें एज लिमिट की, तो एक छः दो हज़ार तेईस को आपकी एज कंप्लीट हो जानी चाहिए। अब बात करते हैं कि ऑफिसर स्केल सेकंड जो सीनियर मैनेजमेंट है उसके लिए 21 साल से लेकर 40 साल के बीच एज लिमिट होनी चाहिए। सेकंड मैनेजर के लिए बात करें तो 21 से 32 साल की एज यहाँ पर दी गई है, जबकि for officer scale assistant manager के लिए 18 से 30 वर्ष के बीच एज होनी चाहिए और मल्टीपर्पज़ असिस्टेंट ऑफिसर के लिए 18 से 28 के बीच एज होनी चाहिए। और एज में काफ़ी सारी छूट भी आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर मेंशन किया गया है, आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं। अब बात करें यहाँ पर जो S C S T O B C candidate हैं, ठीक है, उनके लिए cumulative basis together with only one of remaining category for which age, मतलब यहाँ पर एज के हिसाब से भी छूट यहाँ पर दिया जाएगा, वो भी अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से परसेंटेज बना के, ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आप देख सकते हैं ओ सी कैटेगरी, ठीक है, तो ये सब आप जानते होंगे और ब्लाइंडनेस वगैरह जैसे हैं तो उनके लिए यहाँ पर काफ़ी सारा छूट दिया गया है। तो ऐसा आप, आप यहाँ पर रीड करके इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट हम बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, यानी कि आपके पास एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए तब आप अप्लाई कर पाएंगे। तो ऑफिसर जो ऑफिस मैनेज यानी कि मल्टीपर्पज़ है उसके लिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए तब आप अप्लाई कर सकते हैं। अनुभव की कोई आवश्यकता नहीं यहाँ पर। साथ में कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज आपको होनी चाहिए। उसके साथ बात करते हैं officer scale first assistant manager के लिए, तो यहाँ पर भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, कंप्यूटर की इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। Preference will be given to the candidate having degree in agriculture, ठीक है, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री, एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है, वेटरनरी साइंस, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, ठीक है। तो इन सब चीज़ों की डिग्री आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो भी आपके पास है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद बात करते हैं officer scale second banking officer manager के लिए, तो यहाँ पर भी बैचलर डिग्री आपको चाहिए। उसके साथ साथ फिफ्टी परसेंट जो मार्क है वो प्लस में होना चाहिए। और बैंकिंग से रिलेटेड कोर्स यानी कि बैंकिंग, कॉमर्स, एग्रीकल्चर, इंजीनियर, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट आप लेके रख लीजिएगा। उसके साथ ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए बात करें तो बैचलर डिग्री यहाँ पर भी होनी चाहिए, computer science, communication, electronics, information technology और its equivalent minimum fifty percent mark in aggregate, मतलब पचास परसेंट से ऊपर मार्क होने चाहिए। सर्टिफिकेट की बात करें तो इन A S P, P H P या सी प्लस प्लस जावा, यानी कि कंप्यूटर से रिलेटेड ये सारे कोर्सेज अगर आप इनमें से कोई एक बिलोंग्स करते हैं तो होने चाहिए। साथ में आपके पास अनुभव भी होना चाहिए एक साल का इसके लिए, ठीक है। कैरेक्टर अकाउंटेंट के लिए भी आप देख सकते हैं certified associated from institute of chartered accountants of India, तो अनुभव की बात करें तो एक साल का अनुभव यहाँ पर भी दिया गया है। उसके बाद लॉ ऑफिसर के लिए degree from a recognised university in a law और its equivalent with a fifty percent mark, और दो साल का अनुभव यहाँ पर आपको चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है और अप्लाई करने के पहले आपको ज़रूर ही इसको पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पर और भी चीज़ें दी गई हैं, जैसे कि officer scale second senior manager के लिए बैचलर डिग्री यहाँ पर भी है और फिफ्टी परसेंट मार्क लगभग सभी में चाहिए, जबकि यहाँ पर जो अनुभव है वो मिनिमम एक्सपीरियंस जो है फाइव ईयर का मांगा गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान से समझ लेना है, देख लेना है, देन आपको अप्लाई करना है, ठीक है। और बिना इसको रीड किए, ठीक है, आपको अप्लाई नहीं करना, क्योंकि फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसके जिम्मेदार स्वयं होंगे। अब बात करते हैं कि इसका चालान कितना होने वाला है। तो एप्लीकेशन फ़ीस का जो चालान हो आप देख सकते हैं कि एक सौ पचहत्तर रुपये यहाँ पर रखा गया है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू, यानी कि अगर हैंडीकैप कैटेगरी है कैटेगरी उसके लिए। साथ ही बात करें exclusive of GST for all other, तो उसके अतिरिक्त अदर जो कैंडिडेट हैं officer scale first second third के लिए आठ सौ पचास रुपये का चालान रखा गया है। जबकि ऑफिस असिस्टेंट पर मल्टीपर्पज़ के लिए बात करें तो एक सौ पचास और आठ सौ पचास, यानी कि सेम यहाँ पर फीस रखा गया है, कोई परिवर्तन नहीं। ट्रांजेक्शन चार्ज वगैरह जो है वो लगेगा तो आपको देना पड़ेगा, वो इसके बाहर रहेगा। अब एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। एग्जामिनेशन का जो मेथड है वो ऑनलाइन मोड से होने वाला है।
तो ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए जो होने वाला एग्जाम उसमें रीजनिंग, मैथमेटिक्स, ये दो चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है। क्वेश्चन आप नंबर्स की बात करें तो फोर्टी फोर्टी नंबर्स रहेंगे और उनका मार्क्स भी 80 नंबर का टोटल होने वाला है। और टाइमिंग की बात करें तो 45 मिनट्स का टाइमिंग रहने वाला है। ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए बात करें तो सेम पेपर होने वाला है, same number of question, same marks रहेंगे, टाइम भी सेम ही दिया गया है। आगे बात करें ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए जो यहाँ पर दिया गया है एग्जामिन करने के लिए, ठीक है, जो मेन एग्जाम होगा उसके लिए reasoning, computer knowledge, general awareness, English knowledge, Hindi language की नॉलेज और मैथमेटिक्स यानी कि न्यूमेरिकल एबिलिटी, ठीक है। तो मीडियम आप एग्जाम का यहाँ पर नहीं दिया गया है, तो ये मेरे ख्याल से इंग्लिश में रहेगा, जबकि इंग्लिश लैंग्वेज तो इंग्लिश में रहेगा, हिंदी लैंग्वेज हिंदी में। और इसमें भी टोटल फोर्टी फोर्टी मार्क्स के प्रत्येक क्वेश्चन यहाँ पर होने वाले हैं और इनका मार्क्स भी सेम होने वाला है। इसमें टाइमिंग जो है टू आवर्स का रखा गया है। उसके साथ ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए बात करें तो यहाँ पर भी सेम चीज़ें हैं, कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए, जीके, इंग्लिश लैंग्वेज, रीजनिंग, यहाँ पर भी सेम टाइमिंग है, जबकि यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस वगैरह देख सकते हैं उसके आगे, तो सेम चीज़ का पेपर है, 200 नंबर होने वाला है, टाइमिंग दो घंटे का रहेगा। और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ब्लू कलर से लिखा है W W W dot I B P S dot in. इस पर जाके आप और भी अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और ऑनलाइन भी यहीं से आप लोग कर पाएंगे, ठीक है। और एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ होने वाला है, तो इन जगहों पर एग्जामिनेशन सेंटर होगा। अप्लाई करने से पहले आप लोग देख लीजिएगा कि आपका जो एरिया है वो किस एग्जाम के तहत आपका किस सेंटर के नज़दीक पड़ने वाला है। उसके साथ बात करते हैं आगे सिंगल लेवल एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव के लिए, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ें रखी गई हैं, ठीक है। दो घंटे का टाइमिंग है। ये ऑफिसर सेकंड स्केल के लिए है, जनरल Banking ऑफिसर के लिए। तो इसमें reasoning, computer knowledge, financial awareness और इंग्लिश लैंग्वेज, साथ में हिंदी नॉलेज, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। और मीडियम भी इनका दिया गया है कि किस मेथड मीडियम से इनका एग्जाम होगा। इसमें 200 क्वेश्चन रहेंगे, 200 नंबर के, टाइमिंग दो घंटे का है। उसके साथ officer scale second specialist cadre के लिए जो है उसमें preferential knowledge, reasoning, financial awareness, English language, Hindi language, computer knowledge and mathematics and data interpretation. तो इसमें भी मीडियम दिया गया है। नंबर आप क्वेश्चन 240 और टोटल मार्क रहने वाला है 200 नंबर का। टाइमिंग जो है दो आवर एंड थर्टी मिनट, यानी कि ढाई घंटे का टाइमिंग रखा गया है। ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी लगभग सेम चीज़ें हैं, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन 200 है यहाँ पर और मार्क्स भी 200 रहने वाला है और टाइमिंग जो है दो घंटे का है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। I hope आपको ये सारी चीज़ समझ में आ रही और वीडियो अगर पसंद आता है तो फटाक से लाइक भी करिएगा। कट ऑफ की बात करें तो जैसे एग्जाम होता है तो एग्जाम के बाद ही इसका कट ऑफ बनाया जाएगा, then उसके बाद जो सिलेक्शन वगैरह है then main exam के लिए आपको बुलाया जाएगा। इतना आपको ध्यान रखना। और एग्जाम जो है वो ऑनलाइन मेथड से ही होने वाला है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा कोई भी अन्य इसमें समझौता नहीं किया जाएगा। यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर भी दिया गया है कि और इसमें देख सकते हैं due to COVID nineteen pandemic for the safety of the candidate, मतलब कोविड से रिलेटेड ये चीज़ें आपको जो सुविधा है वो करना पड़ेगा। साथ में इसमें इंटरव्यू भी दिया गया है scale first second third grade के जो भी ऑफिसर्स हैं उनके लिए, तो इंटरव्यू भी आपको देना पड़ सकता है।
और एग्जाम वगैरह जैसे क्वालिफाई होता है तो आपको इन सारी चीज़ों के लिए बुलाया जाएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण डिटेल थी। और चलिए आगे देखते हैं इसमें और क्या क्या चीज़ें हैं। तो सिलेबस मैंने आपको बता दिया है, अप्लाई करने का मेथड जो है वो भी आपको मैंने बता दिया है। और अप्लाई करते समय डॉक्यूमेंट जो रखेंगे आप हाई स्कूल से लेकर, ठीक है, ग्रेजुएशन और उसके साथ जो भी आपका एग्रीकल्चर या फिर जो भी आपने डिप्लोमा वगैरह किया है जो मांगा गया है वो आप साथ में रखेंगे, तब आप अप्लाई करिएगा, ठीक है, उसके पहले नहीं करिएगा। साथ में आपको Aadhaar card, PAN card, DL वगैरह ये सारी चीज़ें रख लेनी, फ़ोटो वगैरह आपको लेटेस्ट ही रखना है तो बेहतर रहेगा आपके लिए, वो ज़्यादा बेहतर होता है। और आगे देखते हैं क्या कोई अन्य डिटेल इसमें इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण सूचना अगर दी गई है तो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। मेरे ख्याल से इसमें कोई अदर यहाँ पर जो जानकारी वो नहीं दिया गया है। अब अप्लाई कब से आप कब से कर सकते हैं, तो आज ही की डेट से अप्लाई करेंगे और 21 जून तक आप मई तक अप्लाई कर पाएंगे, जून तक, ठीक है। तो 1 जून से लेकर 21 जून तक आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। I hope friends अब वीडियो आप काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा और शायद इसमें कोई अन्य प्रॉब्लम आपको नहीं लग रही होगी। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप लोग इन्फॉर्मेशन को प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि इन्फॉर्मेशन आपको ऐसे ही मिलती रहे। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। THANKS FOR WATCHING.